सेंदवा कल राज चली ते जवाओं के बाद जहां नुकसान की खबरे आ रही है वहीं बिजली ठेकेदार दौर बिजली सप्लाई के लिए गाड़े गए पोल खोड़ने का मामला भी सामने आया है ठेकेदार दौर इस्टेंडर मापदन से पोल नहीं लगाने का मामला सामने आया है शेहर के पडल कलोन में बिजली सप्लाई के लिए गाड़ा गया पोल जहां गिर पड़ा वहीं डीपी के लिए गाड़े गए पोल तिर्चे हो गए शुक्र यह रहा कि फिलहार इन बिजली पोलों से बिजली सप्लाई बन था जिससे बड़ा हस्सा टल गया रहेवास उन्हों अरोप लगाया है कि जिस वक्त बिजली पोल गाड़े गया थे उस वक्त इस बात का ध्यान नहीं रखा गया था बड़ा वहास्सा होते हो तो बचा पर आगे और यसे खंबे भुस्सार जी गिर सकते कंपनी को आगे हैं देखना थी है कि आगे कुछ रहा नहीं होई और देखे ध्यान देगे और आगे और बर्शात आने वाली कुछ हवाय चली तो इसमें हैं सकते बड़ी कालों नहीं वहीं इस मामले में बिजली विबाग के डी इस अखराम करते भी मानते हैं कि इस्टेंडर मापदन के अधर पर पोल नहीं गारे गए थे जिसको लेकर बिजली ठेकेदार को नोटिस देने के साथ ही इंजिनर से भी जवाब तलब किया जाएगा उनका ये भी कहना कि फिलहा तारीक में एक्ष्वल में क्या बहुत तेज हवाय चल रही थी तेज हवा के चलने के वज़े से हमारे एरिये में काभी जगा मतलब लाइने फाल्ट होई और उस चीज में हमारे यहां पर अभी जो फिसला नया वर्क हुआ था जो अभी कुछ मेनों पेले उसमें कुछ हमा जान में आई कि जितना एज़ पर इस्टेंडर पोल गन्ना चीए उतना गड़ा हुआ नहीं था जिसकी वज़े से मतलब यह जो हवा का प्रेसर पोल जेल नहीं पाया और वो मतलब उकड़ गया उसमें और उसे भी नोटिस भी जारी किया जाएगा इसमें हमारे जो ठेकेदार तो जो काम करता है लेकिन हमारे जो इंजिनियर जो लोकल इंचार्ज होते हैं उनको मतलब सुपर विजन का दाइत वो होता है कि जो समई समई पे जाके वो जो वर्क हो रहा है उसका सुपर विजन क कर रहे थे उनको मतलब वो चीज घ्यान देना चाहिए था और एच पर स्टेंडर करने के लिए या पिर जो हमारा कांटेक्टर एच पर स्टेंडर नहीं कर पा रहा है तो उसके लिए मतलब वो नोटिस में वो चीज लाना चाहिए तो अब यह सवाल उर्ता के इतनी बड़ी परवाई के लिए ठेकेदार और इंजिनर पर क्या कारवाई की जाएगी यह तो आने वाला वक्त बताएगा लेकिन अगर विद्व सप्लाई चालू होती तो बड़ा हास्ता हो सकता था और लोगों को बड़ा नुकसान हो सकता था